हलो एवरिवन तो आज पर टूटराल मम लोग सीखने माले कि किस तरीके से हम हमारे Blender फाइल में किसी भी existing Blender फाइल से किसी भी इटम को एपढ़ करा सकते हैं तो यहाँ पर मैं मेन्य में गया Append फाइल चोग आप देख सकते हो उस पर क्लिक कर दूँगा जहां कहीं भी आपने blender file को save कर रखा है यहां पर यहां से भी आप अपने blender के mesh को या object को या even collection को आप अपने existing blender file के अंदर import कराना चाहते हो या even complete scene को भी अगर आप import कराना चाहते हो इस method से आप कर सकते हो तो जैसी मैं append पर click करता हूँ यहां पर मैं folder पर आ जाता हूँ तो आप जहां पर भी आपने blender file save कर रही है यहां पर जहां से भी आपको एक mesh को import कराना है आप उस file में चल जाईए आप blender file में जाने के बाद collection दीखेगा जैसे आप collection पर click करोगे या object पर click पर होगे तो आपको इस तरीके से result मिल जाएगा जैसे मैंने एक append करने के बाद में blender file में गया जो already saved थी वहां से मैंने यह chair पर click करा तो देखिए है यह chair आचुकी है जबकि यह chair किसी और blender file में already saved है तो यह बस आज का tutorial यही था और इसी तरीके के awesome content के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्स्क्राइब करें Thank you